सरकार स्टेबल नहीं होते हैं तो बीजीपी वालों आज हमें छोड़ जेना था इस टाम तो जैराम जी जो है नाचरे होते हैं पर जैराम जी आज दर दर बटक रहे हैं कभी दिली कभी चंडीगाइड कभी शिम्ला बटक रहे हैं तो कारण यहिए कि वह माइनेट्री में है और कॉंवर्स के सरकार जो है पुरी तरह से जो है बहुमत के साथ है और इस बहुमत को तोड़ने के लिए वो मतलब हर किसम के हत्कंडे अपना रहे हैं आपने देखा होगा पहले छे लोगों को जो है किस तरह से उन्होंने डिस्कौलिफाइ कर रहा है और आज कहने कि हम स्कौलिफाइ वो कॉंवर्स के विदाय का है बीजेपी का लोकर स्टेंड़ाइ का है सुप्रिम कोट जाने इसका मतलब ये बड़ी गैरी साजिस थी कि एक चुनीवी सरकार को गिराने के लिए बाजपा ने जो है एक शडेंतर रचा उस शडेंतर के तहत जो है सारे ये इस के शडेंगे तो आको पता लगेगा है सरकार गिर गई तो इस किस्म की बात कहना अपने आप में जो है एक नकरतमक सोच की बात है जो संविधान की खिलाप है जो नेतिकता के खिलाप है तो ये फिर भी जो है इसको एगर हम टॉलरेट कर रहे हैं तो पहर समझ सकते हैं कि ल जो है एक संविधान के तहस्च चलता है जो संविधान में नीम दिये है उन नीमों की अवयरा की जा रही हैँ उन नीमों को ताक ही राहा है और जन्ता ने हमें पंप साल के लिए चुनके वेजा है और आरिप वहोमत के सामै के शुन वेजा एब इनको यह first साल तक यह सत्ता के नजदीग नहीं आ सकते थे तो सत्ता से बाहर जैसे मचली को निकालते पानी से उस किसम की तडब बीजेपी के लोगों के अंदर है और किस तरह से यह दोबारा सरकार में वापस आने का तरीका डून रहे हैं क्या यह संविदानिक है कि चुनिवी सरकार को तो आप प्रलोबन से चुनिवी सरकार को जो सम्थम्म्यदानिक तरीके से जो है इसको गिना कर आप सरकार में आएंगे कौन की नहीतिता की आप बात कर रहे हैं क्या हम उस दिशा में नहीं जा किस तरह से बविष्चे हिमाचल का नहीं है बविष्चे इस देश के अस्टितब का है कि ये देश बविष्चे में किस दिशा में जा रहा है क्या ये लोगतंतर रहेगा जिस लोगतंतर के लिए हमारे महान नेताओं ने जो है महान बलिदान दिया है आज हम उस बात को भूल कर दबारा से क्या डिक्टेटर्शिप की तरव जारें दबारा से क्या गुलामी की तरव जारें तो यह बड़ी सर्वनाग गटना हो रही है और इसको बड़े बैश्मिно इसको किया जा रहा है और फिर भी यह लोग जो अपने अपको ना-पाक कह रहे हैं यह एक सबसे बड़ी आज जो है एक एक सोच जो हमें करनी चाहिए उसका है यह पने साथियों के बारे में वैसे कहना नहीं चाहता था प्रंटो अब मुझे कहने के लिए मजबूरन कहना पड़ रहा है अगर उनको कोई भी पार्टी से यह हमारे कहते हैं सरकार किस पूरी आजादी होती है अपनी बात कहने का और एक यह फॉर्म था जिसमें वो रिडरसल कर सकते थे सेकेंड फॉर्म था पार्टी के मादम से कर सकते थे इन दोनों को इनों ने जो है उपयोग नहीं किया और बलके जह दिन हमारा यह जो विदान सबा का सेशन था उस समय भ की बलके जिस दिन लोग राज्य सबा का वोटिंग होना था शाम को साथ बज़े जो है सील पी फिर थी उस सील पी में सभी मानने जो लोग है आद निसकासित हुए है यह भी आए उन्हों ने वहां पर एक सब्द अपनी नराजगी के बारे में नहीं बताया अगर वो कहते ह कि भी हम बोट जो है नहीं डालेंगे हम नराज है हमारी नराजगी को दूर की जाए तो वो एक संविदान के तायत लोग तंतर में यह बहुत बड़ा एक अधिकार जो था उसको उन्हों ने खूलिया अब अब जब यह निसकासित हुए है अब यह कह रहे हैं कि हमारे यह फलाने थे तो क्या इनको यह अधिकार है अगर यह हमारे पार्टी के आदरशों से भी अगर अलग हो गए है यह नराजगी थी तो रिजाइन कर देते तो बारह से चुनाओ लड़के आ जाते और जिन्हों ने आपको नराजगी दी या जिन्हों ने आपको जो है मोका ने दिया उनके खिलाब कर लेते आप वो तो एक लोगतां तरिक तरिका था परन्तु आप जो है दूसरे खेमे में जाएंगे तो हमारा जो सर्मिदान में शरूल 10 में बताया हुआ जब आप अपने दल के खिलाब जाओगे आप बजट सेशन चला हुआ है बजट में अगर एक आपका कर्केट का मैच हो रहा है उसमें तेज़ फूट दूर से आपको बॉलिंग करनी है मैं नहीं मालूगा मैं को मैं पंद्राफूट से कर दूँगा तो कैसे खेल करेंगे आप बताइए तो नियम से ही खेल भी चलता है नियम से ही जो है सिरकारे चलती है सर्मिदान से यह मेरा कहना है यह क्या है इसके बारे आप मरसे ज्यादा जानते हैं सर्फ जो बागी है वो कहरें कि और भी थी नहीं हमें तो जो है आखरी पड़ाव जो है सुप्रेम कोट है हमने हमेशा सुप्रेम कोट के चाहे फैसले चाहे हमाए हमाए मतलब उसका पाइदा हुआ नह जब करें कोई सानी होता है कई कैफले कल पार दी पात पायरन को चाहता हूं और सुप्रेम करूत जक्त काईब हम दूसरु acknowledgement कि मतलब नहीं होता है कि वहाँ जाकर रामसलाम करो जपना काहीं एक दूसरे की सहमती नहीं होती है इसलिए कैबनेट में हम एक दूसरे के विचारों को भी समझते हैं पॉलस्य में अगर हमें लगे यह ठीक लिया है अर्सटी करने का पूरा अधिकार है और उस अदिकार का हम लोग पूरा पालन भी करते हैं और फिर बहुमत की जो रहे होती है कैबिनेट में उसी का पैसर होता है जहां तक अभी एक ये जो कान जिसको कान का रूप दिया जा रहा है ये ना तो कार्ड का ना कोई उसकिस्व की वारदात हुई है जहां तक मेरा मु मुझे किसी ने बताया विदिया मैं वैसे स्कॉल करा था तो मैं जब चंडिकर पोंचा देखा तो मुझे बड़ा दुख हुआ क्यूंकि मैं तो जो है जो कैबिनेट था दो बज़े के आसपास लांच टाइम हो गया था दो से भी बलके थोड़ा समय हो गया था लांच ब् जो फर्स्ट लिस्ट एजेंडा का था वो खतम हो चुका था और मैंने मुखे मंत्री के ध्यान में लाकर मैं जो है निकला मैंना क्योंकि टूर प्रोग्राम अलेडी सर्कॉलिटर था मैंने परमानों तक जाना था तो मैं वहां से निकला और जब बान मैं देखा तो ये दो न्यूज चैनल्स ने इस किसम की कहानी गाड़ी गई कि जिसमें मैं रोहित थाकुर उनके साथ जगड़ गया और उनको उनके साथ जो है हम दोनों के बीच में जो है बहुत ज्यादा तनाव रहा तो इस किसम की जूटा एक परचार करके मुझे समझ दिया कि ये चैनल वाल इस किसम की क्या वाद लाद हुई हम अपने पार्टी के लोगों के नजरों में मैं गिराय गया मैं तुरंट जो है उसे चैनल के जो करने वाले हैं उन से संपक किया और मैंने का आमने ये जो है शड़ इंतर क्यों किया आम ने ये जूटी खबर क्यों फिलाई तो वो जो है इदर उदर की बात करके बात डालने की कोशिश की तो मैं जो है बहुत आहत हुआ हूँ इस बात से मैं जो है जो भी कानूनी जो मेरे पास कानून का सारा है मैं उसको लेकर इन दोनों चैनल के खिलाब जो है मैं कानूनी कारवाई करूगा